Okay, hi everyone, this is Rashmi. आप सभी को या Rashmi sinha चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। हम लोग इस सेशन में डिस्कस करेंगे very very important question that is called stack implementation using link list, right. तो it is very simple. Stack क्या होता है, जिसमें एक ही एंड होता है जहां आप इनपुट भी करते हैं यानी इंसर्ट भी करते हैं और आउट भी करते हैं, that end is called top. तो फटाफट हम लोग शुरू करते हैं कि आप जो लिंक लिस्ट में नोड बनाते हैं, आइटम इंसर्ट करते हैं, that is inside node. Node में क्या होता है, कम से कम दो फील्ड होने चाहिए आपके, एक डाटा फील्ड और दूसरा एड्रेस फील्ड। तो यहाँ हमने नोड को डिफाइन किया है स्ट्रक्चर टाइप नोड, इसमें एक डाटा फील्ड है और दूसरा पॉइंटर फील्ड है, है ना। ये पॉइंटर नेक्स्ट इसका नाम दिया है जो स्टोर करेगा स्ट्रक्ट नोड के ही टाइप का एड्रेस। और यहाँ हमने समाप्त कर दिया इस डेफिनेशन को और, और तीन आपका वेरिएबल क्रिएट किया है, pointer type, structure type node ही। एक हेड है जो स्टैक के हमेशा फर्स्ट एलिमेंट के आइटम को स्टोर करके रखेगा। दूसरा पीटीआर लिया है, जब जब हम डायनेमिकली मेमोरी एलोकेट करेंगे उसका एड्रेस कहाँ स्टोर होगा, पीटीआर में। और टॉप क्या है, ये ऑलवेज लास्ट एलिमेंट जो स्टैक में हम लोग टॉप इंसर्ट करेंगे उसका एड्रेस ये स्टोर करेगा। It is very clear. अब देखिए हम लोग आते हैं, मान लीजिए आइटम हमको इस स्टैक में स्टोर करना है तो हम पुश ऑपरेशन कॉल करेंगे। इसमें नाम दिया गया है इंसर्ट ऑपरेशन को पुश ऑपरेशन। तो पुश में जो आइटम हम पास करेंगे उसी को स्टैक में इनपुट करेंगे। लेकिन कोई भी आइटम पास करने से पहले हमको क्या पता है, डायनेमिकली मेमोरी एलोकेट करना पड़ेगा। अब डायनेमिकली मेमोरी हम लोग कैसे एलोकेट करेंगे, तो यहाँ देखिए स्ट्रक्ट नोड आपको एक टाइप कास्टिंग करना पड़ता है जब भी मैलोक फंक्शन अपन कॉल करते हैं तो, है कि नहीं, कि मैलोक जो भी एड्रेस रिटर्न करेगा एलोकेट करके उसमें यह कास्टिंग कर दिया, मतलब उस एड्रेस में नोड के टाइप का ही इंफॉर्मेशन स्टोर होगा और वो इंफॉर्मेशन क्या है, एक डाटा फील्ड और दूसरा नेक्स्ट फील्ड रहेगा। It is very simple. Malloc में हम क्या पास करते हैं, साइज ऑफ इनबिल्ट फंक्शन है, जिसमें जो भी डेटा टाइप अपन पास करते हैं ये डेटा टाइप उसमें नंबर ऑफ बाइट्स जो होता है उसके साइज को रिटर्न करता है। जैसे लेट सपोज यहाँ इंटीजर है, ये फोर बाइट डाटा लेता है और ये एड्रेस के लिए पॉइंटर फोर बाइट लेता है, तो malloc will return to you eight byte memory. और ये एट जो बाइट मेमोरी का ब्लॉक जो है ये स्टोर रिटर्न करेगा, उसका एड्रेस किसमें स्टोर कर रहे हैं, एक पीटीआर वेरिएबल जो आप यहाँ बनाए हैं पॉइंटर टाइप नोड के जैसा, उसका एड्रेस हम पीटीआर में डाल दिए। अच्छा, ये भी तो हो सकता है कि आपका मेमोरी एलोकेट ही नहीं हो पाया, उस केस में क्या होगा, तो पहले हम लोग पीटीआर को चेक करेंगे कि अगर ये नल है, मतलब नहीं एलोकेट हो पाया, कारण चाहे जो भी हो, तब तो आप स्टैक में बिल्कुल इनपुट नहीं कर पाइएगा आइटम, वही ओवरफ्लो कहलाएगा और यहीं से आप रिटर्न कर जाइएगा। मतलब क्या है कि कोई भी आइटम इंसर्ट करने से पहले आपको पहले क्या करना पड़ेगा, मेमोरी लोकेट करना होगा और उसमें कोई ना कोई एड्रेस जरूर जाना चाहिए, मैलोक अगर सक्सेसफुली काम करेगा तो। अच्छा, अगर मान लीजिए ये कंडीशन फॉल्स है, नहीं हुआ, तब हम लोग क्या करेंगे, हमको पता है साहब मेमोरी मेरा लोकेट हो गया, तो उसके डाटा फील्ड में हम क्या करेंगे, पीटीआर में ये अब हम नोड इंसर्ट कर सकते हैं स्टैक में। तो जो पीटीआर मान लीजिए यही मेमोरी आपका लोकेट हुआ, इसका एड्रेस कुछ भी है, सपोज हंड्रेड है, तो इस पीटीआर का जो डाटा फील्ड है इसमें जो भी आइटम हम इसमें पास किए हैं वो क्या होगा, स्टोर हो जाएगा।
उसके बाद क्या चेक करेंगे, कहीं ऐसा तो नहीं जो ये किस केस है कि स्टैक मेरा पहले से इम्प्टी है, मतलब कोई एलिमेंट उसमें नहीं है। अगर आपका स्टैक पहले से इम्प्टी है तो टॉप क्या कहलाएगा, नल होगा कि स्टैक में आपका कोई आइटम नहीं है। अगर आइटम नहीं है तो मेरा जो टॉप है, टॉप वेरिएबल है, उसमें हम क्या असाइन करेंगे, पीटीआर को। पीटीआर में अभी एड्रेस क्या है, 100 है। इसका मतलब this top will start to point this node itself, नहीं क्या, पीटीआर को जैसे ही हम इसमें स्टार्ट असाइन करेंगे तो टॉप किसको पॉइंट करेगा, इसी पीटीआर को पॉइंट करेगा। और इसी, ये चूंकि ये फर्स्ट नोड है आपके स्टैक का, इसीलिए इस पीटीआर को किस में डाल देंगे, एच में भी। एच कैसे टाइप का आपने डिक्लेयर किया है, एच एक पॉइंटर टाइप नोड है, तो इस एड्रेस को भी 100 को क्या करेगा, पीटीआर, यानी एच, एच भी यही हो गया इस वक्त और टॉप भी यही हो गया। लेकिन ये स्पेशल केस कब होगा, ये तभी होगा जब हमारे स्टैक में एलिमेंट क्या हो, पहले से कोई भी प्रेजेंट नहीं है। अब अगर, अब दूसरा केस देखिए कि आपका मेमोरी लोकेट हो गया साहब, ये पीटीआर आपको मिला, लेकिन पहले से आपका जो है अगर मेमोरी लोकेट हो गया तो आइटम उसमें पहले डाटा फील्ड में आप डाल ही दीजिए, और अगर पहले से नोड उसमें एग्जिस्ट कर रहा है तो ये top equal to null false होगा। जब top equal to null false होगा, इसका मतलब क्या है, ये कुछ सिनेरियो होगा कि पहले से मेरा क्या है, कोई, अ, बना हुआ है लिंक लिस्ट है ना, उसमें 10 है, 20 है, कुछ भी होगा और भी आगे एलिमेंट होगा, होने दीजिए, लेकिन ये बात तय है कि टॉप जो है वो हमेशा स्टैक के लास्ट एलिमेंट को पॉइंट करेगा। Is it clear? तो अब यहाँ पर आइए आप लोग, देखिए यहाँ टॉप का जो नेक्स्ट फील्ड है, है ना, ये अभी क्या है, ये नल है, लेकिन इसमें हम लोग किसका एड्रेस डाल देंगे, इस पीटीआर का एड्रेस। पीटीआर का एड्रेस का मतलब क्या है, यहाँ 100 चला जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि now it starts to point this PTR field, PTR node. Is it clear कि इसमें जो नेक्स्ट में हमने क्या किया, पीटीआर का, पीटीआर का एड्रेस डाल दिया, मतलब टॉप जो है अब पीटीआर को पॉइंट करने लगा। साथ ही साथ आप क्या कहिएगा कि मैम इसको आप टॉप बनाइए क्योंकि now this becomes last node of the stack, right. तो इसीलिए आपने टॉप में क्या डाल दिया, पीटीआर। अच्छा एक काम और करना हम लोग भूल गए कि अब ये चूंकि क्या है, टॉप ये है लास्ट नोड है, तो इसका भी लिंक, इसका जो टॉप का नेक्स्ट फील्ड है वो क्या हो जाना चाहिए, वो नल हो जाना चाहिए, नहीं क्या कि हमेशा टॉप का जो नेक्स्ट फील्ड है दैट विल बी नल। तो ये भी स्टेटमेंट आपको लिखना पड़ेगा। तो इस तरह से आपका जो है लिंक लिस्ट में आपका, उम, अ, स्टैक का नोड क्या हो गया, इंसर्ट हो गया। तो यही पूरा कहा-, कहानी था आपके इंसर्शन का। हालांकि इसमें हेड नोड का आपको कोई ज़रूरत नहीं पड़ा, लेकिन इसकी ज़रूरत हमको डिलीट ऑपरेशन में यानी पॉप ऑपरेशन में पड़ेगा। कैसे पड़ेगा अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे। अगर आपको ये बात कुछ भी समझ में आ गई और अ-, तो आप इस वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा और हमको अधिक से अधिक बच्चों तक पहुंचने में मदद कीजिए। वीडियो को ज़रूर ज़रूर शेयर कीजिए और अपना कमेंट देना मत भूलिएगा वीडियो कैसा लगा, ठीक है। तो अब हम लोग चलते हैं, इसको इसी के साथ मैं समाप्त करती हूँ। आपके यूनिवर्सिटी के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डबल स्टार मार्क्स मैंने इसमें दिया है, तो आप लोग अपनी तैयारी जारी रखें। तब तक good luck, take care, bye, thank you.